जहिन साथियों एक वार आप सबका फिर से स्वागत है विजेपत एजूकेशन पालंपुर में आज हमारी क्लास फोर्थ रहेगी NCRT के उपर पेस्ट जर्नल साइंस की जिसमें हम फिर से एक वार इंपोर्टेंट कोशन की सीरिज को आप सबके सामने यहां पर लेके आए हैं यह सारे के सारे आपके कोशन ओल कम्पिटिटिव एक्जाम को कवर करते हैं स्पैशली SSC, BSF, CRPF, Air Force, Navy, Indian Army या फिर अधर जो भी हमारे हिमाचल एक्जाम रहते हैं जैसे की हमाचल पुलिस का एक्जाम है, HP पटवारी का एक्जाम है, JOIT का एक्जाम है, HRTC कंड़क्टर का एक्जाम है उन सभी के लिए जर्नल साइंस के यह कोशन आप सभी के लिए खास बनाए गए हैं important question किये, आपकी series चली है, इससे पहले हमारी जो 3 classes हैं, वो regular way में daily आपकी होती हैं आज आपकी 4th class रहेगी, तो जुड़ना ना भूलें, और वीडियो को शुरू करते हैं उससे पहले मैं आपको बता दूँ, यदि आप SSE, GD के अलाबा अधर किसी exam की भी अगर आप तियारी कर रहे हैं तो विजेपत education app आप डाउनलोड करें और वहां से आप अपने exam के according अपनी test series purchase कर लें ताकि आपका जो exam का pattern है वो आपको पहले ही उसका idea हो जाए, आपकी त्यारी जो है वो 100% successful हो जाए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को पहला question आपके सामने दिया गया है bilingual प्रशन है आपको Hindi English में कोई भी problem यहाँ पे नहीं आएगी जल्दी से आप इसका answer जरूर करें वन वाइट किसके equal होता है एक वाइट किसके equal होता है तो students यह वैसे आपको देखने से लग रहा है कि आपका computer से related question है बट actual में यह computer का question नहीं है computer की line में भी computer की field में भी bit, white या kb, mb का question आता है लेकिन physics की language में भी bit या byte का question आपका बनता है तो science के according यहाँ पे question पूछा गया है बन बाइट किसके equal होता है तो काफी easy question है एक बाइट जो है आपका एक बाइट जो है वो आपका equal रहता है 8 bit के तो 8 bits का option कौन सा है आपका option 1 जो है वो इसका बिलकुल सही answer रहेगा next question है the unit for measuring crude oil internationally is अंतरास्टी स्तर पर कच्चे तेल को मापने की इकाई क्या है तो जब भी हम बाहर से international level पे जब हम तेल को इंडिया में लेके आते हैं export export जब oil का किया जाता है एक country से दूसरे country में तब उस oil को मापने की इकाई क्या रहती है यह चीज़ आपको यहां पर बतानी है आपके पास चार option दिये गए हैं जैसे कि आपके पास है लीटर, barrel, gallon या फिर US gallon तो SI unit आप सब भी जानते हैं किसी भी liquid का SI unit जो है वो है आपका लीटर लेकिन यह आपका SI unit चलता है बेसिकली इंडिया में लेकिन जब हम किसी another country से किसी चीज़ को import export करते हैं तब उनके unit जो है वो change हो जाते हैं जैसे हमारा जो यहां पर भार है वो बेसिकली ग्राम या किलोग्राम में करते हैं बाहर जो है उसको वो टन या पाउंड में जो है वो उस चीज़ को mention किया जाता है वैसे ही जब crude oil की बात हम करते हैं यहाँ पर तो उस case में जो कच्चे तेल को मापने की इकाई यहां पर रहती है वो रहती है barrel तो option second जो है वो आपका बिल्कुल सेही आंसर यहां पर रहेगा उसके बाद अगला प्रशन आपके पास है 18 karat gold is in 18 karat स्वरण में क्या होता है मतलब आप सभी को पता है कि gold जो है वो purity जो है वो किस में श की जाती है 24 karat का सोना जो है वो बिल्कुल बिल्कुल प्योर जो माना जाता है लेकिन इस 24 karatQué का हम जैलरी बनाने में उप्योग नहीं कर सकते क्योंकि यह liquid form में होता है 24 karat का मतलब है इतना ह likuid नहीं लेकिन हलका सा यह likuidish form में जो होता है जैसे कि हमारा हनी है और water है water जादा likuid है उस की जो density है और honey की density है दोनों में जादा फर्ख जो शहाद है उसकी bottle को अगर आप उल्टा कर देटेज़ इंधो शहाद बिलकुर धीरे-đधीरे नीचे आता है उसी परकार से जो gold है वो 24 karat का हलका सा liquid form में होता है मतलब उसके गहने जो है वो हम नहीं बना सकते तब उस case में उसमें क्या मिलाया जाता है उसमें copper, tamba मिलाते हैं ताकि उसकी जो stability है वो जादा बनी रहे उसमें जो चमक जो है वो gold की रहे और जो उसमें stability है वो कहां से आए वो tamba से आए ताकि वो टूटे नहीं तो 18 karat में क्या चीज हो सकती है आप सभी को पता है 24 karat का मतलब है 24 karat का मतलब है 100% तो यहाँ पर आप से कितनी वैलू पूची गई है 1 karat की तो यहाँ पर 24 karat की value आपको पता है तो 1 karat की value कितनी आ जाएगी आपके पास बनेगा 100 by 24 यह एक कैरat की value अब आप से पूची कितनी गई है 18 की तो इस तरफ 18 से multiply तो इस तरफ भी 18 से multiply अब आप इसको cutting करें 6 के table से काटेंगे तो 6 से 3 बार जाएगा और 6 से जाएगा ये कितने और 4 बार 4 से 100 जाएगा तो कितना आएगा 25 और 25 गुणा 3 करेंगे तो 75 प्रतिशत जो है बोस में क्या रहेगा बोस में रहेगा गोल्ड तो 75 प्रतिशत का कौन सा आपका option है option 3, right answer है 75 परसेंट उसमें सोना है और 25 परसेंट जो है उसमें इंप्योर्टी मिलाई जाती है जस्ट लाइक जिंक हो गया आपका कॉपर हो गया ताम बाहाई इन चीजों की मिलाबट वहाँ पे की जाती है अगला प्रेशन फिर से बेटे अबाइट से रिलेटेड है यह computer science की form में भी आप इसको ले सकते है एक किलोबाइट और मेगावाइट बराबर होते हैं तो कौन सा option आपका यहाँ पे सही है यह आपने यहाँ पे बताना है एक किलोबाइट एंड मेगावाइट इकोल होते हैं तो इसका जो right answer आपका बनेगा वो बनेगा option 4 एक हजार चोबिस बाइट और एक हजार किलोबाइट यह इसका right answer है यहाँ पे 1000 नहीं आएगा यहाँ पे 1024 ही आएगा यहाँ पे 1024 ही आएगा MB जो है एक MB जो है वो किसके इकोल होती है वो आपकी रहती है 1024 Kb के इकोल तो यहाँ पे जो है वो आपका 1024 आएगा इस option को आप accurate कर लें option 4 आपका सही answer रहेगा next question है आपके सामने Tesla is a unit of magnetic magnetic की field में Tesla जो है वो किसकी unit है magnetic flow की, induction की, area की या फिर momentum की यह आपको यहाँ पे बताना है कि Tesla जो है वो किसकी unit है comment आप जरूर करें साथ साथ में इसके साथ आपकी SSC की classes जो है वो भी आपकी start हो चुकी है वो भी आप math की specially classes जो है वो आपकी start है उनको आप देख सकते हैं कोमेंट आप जरूर करें टसला इस अ यहनट ऑफ मेगनेटिक तो किस चीज की यह आपकी value रहती है flow, induction, area या फिर momentum यह आपको बताना है यहाँ पे basically आपने सुना होगा कि जो टसला है वो magnetic field intensity का जो है वो magnetic field, magnetic flux density का जो है वो basically unit जो है वो माना जाता है लेकिन जब आप option को ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे आसा कोई भी option नहीं दिया गया है यह जो भी आपकी यहाँ पे journal science की series चली है यह थोड़ी से आपकी advanced level की series रहे की क्योंकि इसमें विल्कुल basic level के हम question जो है वो आपको नहीं कराएंगे basic आपको आपकी books में भी आपको question मिल जाते हैं आप daily routine में जो question परते हैं वो भी आपको basic level के question मिल जाते हैं लेकिन यहाँ पे हम थोड़े से basic से moderate level की बात कर रहे हैं basically यहाँ पे unit जो है वो आपका magnetic flux जो है वो नहीं दिया गया है तो आपको बताना है कौन सा इसका right answer यहाँ पे रहेगा तो इसका जो right answer है आपका वो आपका रहेगा option number 3 area यह इसका बिल्कुल सही answer रहेगा tesla is a unit of magnetic flux आप बोल सकते हैं या फिर उसी को ही आप क्या बोल सकते हैं area की form में consider कर सकते हैं तो option 3 जो है वो आपका right answer यहाँ पे रहने वाला है अगला question है आपके सामने आपको बताना है निमन में से कौन द्रब्यमान की इकाई नहीं है which of the following is not a mass unit mass unit नहीं है तो इसका जो right answer आपका रहेगा वो है आपके पास dine यहाँ पे spelling mistake है dine जो है वो आपका right answer रहेगा kilogram, gram और pond जो है यह आपके सारे mass unit में count किये जाते हैं और dine जो है वो आपका एक bait का unit जो है वो consider किया जाता है next बात करते है lumen unit किसका मातरक है lumen जो है वो किसका मातरक है तो जोती flux का जो है यह इसका unit आपका रहेगा option third जो है वो इसका right answer यहाँ पे रहेगा अगला one micron is equal to एक micron किसके पराबर होता है थोड़े से advanced level के question है आपको साथ साथ में notes जो है वो बनाते चलना है यहाँ पे आपको अगर Hindi medium के हैं आप या फिर English medium के हैं तो question आप लिखें और उसके सामने जो है आप उसका answer यहाँ पे लिख दें बस इतने से आपको daily to daily जो है वो notes बनाने हैं अभी तक हमारी तीन classes हो चुकी है आज हमारी fourth class है इन सभी ही में हम जो है वो आपको daily के 20 to 25 question जो है वो हम आपको cover कराते हैं तो अभी तक हमारे 100 question के आजपास आज की इस class से 100 question के आजपास आजपास आपके total question बनेंगे तो कही कहीं आपके हर किसी exam में यह पूछे जाते ही हैं तो one micron जो है वो किसके equal रहता है तो 0.001 mm के जो है वो equal रहता है तो option one जो है वो आपका बिल्कुल सही answer यहां पर रहेगा अगला question है आपके सामने light air is the unit of which of the following परकाश वर्स किसका मात्रक होता है तो काफी easy question है और exam में भी पूछा गया यह आपका प्रशन है light air जो है वो किसका unit होता है तो unit के question जो है वो आज यहां पर जादा देखने को मिले हैं light air किसका जो unit है वो आपको बताना है option है velocity time astronomical distance और light intensity यहां पर यह चीज़ आपको बतानी है कि क्या इसका राइट answer रहेगा light air जो है वो basically distance को show करता है लेकिन खगोल यह दूरी को astronomical distance को यह show 15 meter यह one light air की जो value है वो आपकी रहती है 9.467 भी किसी में दिया जाता है यह 60 भी दिया जाता है तो यह आपकी जो है वो आगे further study में जो है वो आपकी helpful रहती है लेकिन basically हमारे पास इतनी option नहीं आती है 9.456 आप learn कर लें 15 to 10 की पावर 15 meter जो है वो आपकी light air की value रहती है next question आपके सामने है the Newton first law Newton के पहले नियम को और क्या कहा जाता है तो पिछले कल भी मैंने आपके साथ यहाँ पे discuss किया था कि capillar low जो है वो आपकी law of planet के नाम से जाने जाते हैं वहाँ पे study की जाती है planet की और force या फिर motion से minimum को क्या कहा जाता है rule of momentum energy law of momentum या फिर law of inertia तो आप सभी को पता है basically यहाँ यहाँ पर फिर से एक वार मैं discuss करता हूं Newton के द्वारा दिएगे तीन लो थे अब यहाँ से जो Newton का first law है वो सिर्फ और सिर्फ आपने ध्यान में रखना है force को बताता है force को बताता है मतलब force को क्या करता है define करता है उसकी वो definition समझाता है लेकिन जो Newton का second law है वो उसी force की value को निकालने में help करता है क्योंकि F का यहाँ पर formula हम बनाते हैं F is equal to MA और जो Newton का third law है उसको हम nature's law के नाम से जो है वो हम जानते हैं Newton का जो third law है यहाँ पर उसको nature's law के नाम से हम जानते हैं क्योंकि every action equal and opposite मतलब इस दुनिया में जितने भी हमारे action हो रहे हैं उनसे कोई ना कोई एक opposite reaction भी possible हर किसी case में होता ही होता है force या फिर motion के case में तो यहाँ पर Newton का जो first law है वो सरफ force को define करता है Newton का second law उस force की value को निकालता है जैसे कि मैं यहाँ पर बोलूँ कि यहाँ पर कोई एक int जो है वो रखी गई है एक brick जो है वो रखी गई है अब मैंने इसके उपर force लगाई तो यह brick जो है वो अपनी position को change करके यहाँ पर चली गई यहाँ पर आपने देखा होगा यह आपकी brick जो है वो यहाँ पर चली आई अब यहाँ पर आपने क्या लगाई आपने लगाई यहाँ पर force तो Newton का first law यहाँ से verify हो गया लेकिन मैं अब आपसे यह पूछूँ कि इस brick को हिलाने के लिए इस movement के लिए आपने कितनी force लगाई उसकी value कितनी है तो फिर आप किस phenomena का use करेंगे तो आप करेंगे Newton के second law का इस्तेमाल तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि Newton का first law क्या शोग करता है तो law of inertia के नाम से जो है वो हम Newton के first law को हम यहाँ पर जानते हैं अगला प्रशन है यह question भी पिछली class में हमने बात की थी यहाँ पर दूद को मतने से क्रीम के अलग हो जाने का कारण क्या है जब यह मखन को बाहर निकाला जाता है मिलक से तो जब उसकी separation होती है उसमें कौन सी force का use किया जाता है centrifugal force, friction, gravity या फिर shining force तो यहाँ पर centrifugal force जो है उसका इस्तेमाल किया जाता है कोई आपके पास एक डिबा है उसमें जो है वो आपने दही जो है वो डाला है यहाँ पर और यहाँ पर आपने जब वो मशीन लगा दी जब वो रोटेट करती है मशीन तो यह जो मखन है यह सारा जो है वो इस बीकर की दिवार में जो है वो चिपक जाता है मतलब बाहर की तरफ जो है यह जाता है तो बाहर की तरफ जो भी force लगाई जाती है उसको centrifugal force बोलते हैं और जो अंदर की तरफ force लगाई जाती है उसको centripetal force के नाम से जाना जाता है अगला प्रशन है आपके सामने What is the feature of sound that distinguish a female voice from a male voice थोड़े से advanced level के question में यहाँ पे आपसे discuss कर रहा हूँ सारे के सारे topic को यहाँ पे cover किया जाएगा जो आपकी एक sound है ऐसी कौन सी उसकी feature है, property है जिससे हम एक male और female की sound को differentiate कर सकते हैं आप सभी ने देखा होगा जब भी हम customer care से बात करते हैं जब भी हम customer care से बात करते हैं तो वो जब भी hello बोलते हैं तो हम पहले ही समझ जाते हैं कि वो क्या है, वो female है या फिर वो कौन बात कर रहा है male बात कर रहे हम किसी की boys से पहचान सकते हैं अब जैसे मैं आपके सामने यहाँ पर बात कर रहा हूँ अब चहरा तो मैं आपके सामने यहाँ पर नहीं बता रहा हूँ लेकिन जो मेरी boys है वो आपको यहाँ पर कहीं न कहीं पर कुछ एक ऐसा feature बता रही कि आप पहचान सकते हैं कि कोई male बात कर रहा है या फिर कोई female बात कर रहा है जैसे कि जब आपके parents आपको बुलाते हैं ठीक है तो आप उनको कैसे पहचानते हैं उनकी sound से पहचानते हैं आप for example आपने अपनी आँखें बंद कर ली आपके momi आपको आवाज लगा रहे हैं तो वो आपको कैसे पता चलेगा उनकी sound से पता चलेगा तो ऐसी कौन सी quality है कौन सी एक ऐसी value है जिसके according आप उस चीज़ को क्या कर सकते हैं अलग बता सकते हैं distinguish work कर सकते हैं तो वो चीज़ क्या होती है वो होता है तारत्व तारत्व है star हम जिसको बोलते हैं और basically हम यहां पर उनकी pitch के बारे में भी बात कर सकते हैं और pitch directly depend होती है हमारी किस के उपर frequency के उपर तो लड़कियों की जो है वो high pitch होती है high pitch का मतलब है यहां पर मैं wavelength और frequency की form में आपको बता देता है यह जो है वो high pitch की value है और यह जो है वो आपके पास slow pitch की value है लड़कियों जो है वो fast fast बोलती है इसलिए उनकी pitch इस टाइप की बनती है और यहां पर जो है वो लड़कों के लिए कुछ इस टाइप की यह बनती ह है तो इसका जो right answer आपका रहेगा वो है आपके पास तारत्व अगला प्रशन है आपके सामने which of the following has no effect on the velocity of sound इन में से किसका ध्वनी के बेग पर कोई परभाब नहीं पड़ेगा आपको यहां पर बताना है कि ऐसी कौन सी एक ऐसी value है जिसके ओपर ध्वनी के बेग पर कोई परभाब नहीं पड़ता है velocity of sound के ओपर कोई भी फर्क नहीं पड़ता है जैसे कि velocity of sound का मतलब है velocity को मैंने पिछले कल भी आपको बताया था velocity को understand हम कर सकते हैं किस से speed से जो speed of sound है speed of sound जैसे कि कोई गाना आप लगा रहे है वो गाना जो है वो काफी तेज तेज चल रहा है जिसे dj में होता है ठीक है तो यहां पर humidity apply कर दी जाए तो क्या speed of sound के ओपर फर्क कोई पड़ेगा अगर कोई pressure apply कर दिया जाए प्रेशर का मतला है atmospheric pressure तो क्या speed of sound के ओपर कोई फर्क पड़ेगा अगर temperature ये density में कोई changing कर दी जाए तो क्या speed of sound के ओपर कोई फर्क पड़ेगा या फिर नहीं पड़ेगा तो यहां पर humidity, temperature और density में अगर कोई भी change आता है तो speed of sound directly change हो जाती है लेकिन अगर मैं pressure के साथ कुछ change करता हूं उसके साथ कोई में छेड़ छाड़ करता हूं तो speed of sound के ओपर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा तो pressure जो है वो इसका बिलकुल सही answer यहां पर रहेगा अगला प्रशन है आपके पास which of the following phenomena cannot occur in sound wave अब यहां पर जो मैं आपसे यहां पर question कर रहा हूं थोड़ी सी मैं आपको यहां पर hint देता हूं आपको किस टाइप से वीडियो को देखना है किस टाइप से आपको question जो है वो लिखने है यहां पर आपने अगर यदि आप अगर नोर्स बना रहे हिंदी English medium के आप किसी भी stream के हैं तो अगर आप English के हैं तो जैसे English में आपने question question लिख लिए यहां पर और अगर आप Hindi के हैं तो आपने Hindi में question लिख लिए वीडियो को pause करें उसके आद खुद चेक करें आप अपने mind में कि कौन सा इसका accurate answer रहेगा जैसे आपने कोई सोच लिया कि option A जो है वो आपका right answer है जैसे आपने for example यह मान लिया तो अब आप वीडियो को फिर से play करें और फिर check करें कि कौन क्या आपने जो answer यहां पर टिक किया है कि आपका वो सही है या फिर वो गलत है तो इससे आपका जो है वो पहले एक test का test हो जाएगा उसके साथ में आपके notes के notes भी बन जाएंगे वीडियो mostly 30 minute के आज पास आपकी रहती है 20 to 30 minute के आपकी एक वीडियो रहती है आप इसको stop और play की form में देखेंगे तो एक घंटे में आपके 20 question जो है वो 101% आपके दिमाग में fit हो जाएंगे और सबसे खास बात आपकी यह है कि यह जो मैं आपके पास question लेके आता हूं जैस को मिलेंगे तो उससे आपकी जो है वो ज्यादा practice यहां पर हो जाती है question पर आते हैं which of the following phenomena cannot occur in sound wave sound wave में कौन सा phenomenon नहीं होता है तो interference, reflection, diffraction यह तीनों की तीनों चीजे sound wave में possible होती है लेकिन polarization जो है उसका sound से कोई भी लेना देना नहीं है यह सिर्फ चलता है आपके light की form में light wave में यह आपका polarization का process होता है लेकिन sound wave में polarization का process नहीं होता है अगला प्रशन है आपके सामने sound with a frequency of 20 hertz to 20,000 hertz is called 20-20,000 hertz की जो हमेरी ध्वनिया है उनको हम क्या बोलते हैं तो यह आप से यहाँ पर पूछा गया है मैं यहाँ पर table जो है वो आपको बना देता हूं table जो है वो किस type का हमारा table रहेगा यहाँ पर जो है वो सबसे पहले रहती है 0 से लेके 20 hertz तक फिर हमारी रहती है 20 hertz से लेके 20 kilo आप लिख सकते हैं या फिर thousand लिख सकते हैं यहाँ पर 20,000 hertz भी आप लिख सकते हैं या फिर 20k मतलब kilo hertz आप लिख सकते हैं और उसके बाद आता है 20,000 hertz से जादा या फिर more तो यहां पे जो 0 से 20 हैं इसमें human नहीं आता है यहां पे जो है वो हमारे पास आता है human हम जो हैं वो 20 से 20 हजार की range तक धोनियों को सुन सकते हैं वैसे 20 हजार तो काफी जादा है लेकिन हम जो हैं वो 20 से 20 हजार तक के range में हम exist करते हैं इसलिए इनको बोला जाता है audio sound audible wave हम बोल सकते हैं या फिर हम audio sound जो हम बोलते हैं अब बात करते हैं जो 20,000 से ज़ादा है उनको बोला जाता है ultrasonic ultrasonic जो आपकी ultrasonic में use की जाने वाली wave हैं वो 20,000 Hz से ज़ादा होती है उनको ultrasonic बोलते हैं और जो हमारी 0 से 20 Hz तक होती हैं उनको हम बोलते हैं इन्फरा इन्फरारेज इन्फरारेज तो यह यहां पर आपके पास इन्फरारेज में जो है वो आपके पास आते हैं दोग और ultrasonic में आपके पास देसे की elephant है या फिर mosquito है मच्छर है यह इसमें आते हैं blue whale है यह जो है वो ultrasonic में आते हैं और डोग जो है वो सबसे अच्छा एक्जामपल है इन्फरासॉनिक बेब्स का तो यहां पर जो है वो डोग जो है वो आर्मी में इन्फरासॉनिक रेज की बज़ा से ही डोग को जो है वो आर्मी में रखा जाता है ताकि वो smell करके जो है वो किसी bomb का जो है वो detection कर सके तो इसका जो आपका question का right answer है वो है आपका audio sound अगला question है what does a bat sound like? चमकादर की ध्वनी कैसी होती है तो चमकादर की ध्वनी जो है वो पराश्रब ध्वनी है तो यह आपका option fourth जो है वो आपका right answer है पराश्रब ध्वनी को जो है वो हम यहां पर ultrasonic sound के नाम से भी हम जानते हैं तो बैट जो है वो यहां पर इसका सबसे अच्छा example है सबसे अच्छा example है 20 kilo hertz में यहां पर जो है वो बैट इसका right answer यहां पर आएगा पराश्रब ध्वनी को जो है वो हम English में ultrasonic के नाम से जानते हैं यहां पर attitude नहीं आएगा ultrasonic यह इसका right answer रहेगा अगला है दप्रियोडिसिटी ऑफ दसेकेंड पेंडूलम पेंडूलम से रिलेटेड हमने एक कोशन पिछले कल भी किया था तो यहां पर इसका सेकेंड पेंडूलम का जो प्रियोडिसिटी है अब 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 तकाल है वो कितना होता है जब यह एक मेंडूलम जो है वो मीन टू एक्स्ट्रीम पूजिशन जाता है तो उसका जो टाइम पीरेड रहता है वो वहां पे रहता है दो सेकेंड का तो ऑप्शन सेकेंड जो है वो उसका right answer रहेगा अगला कोशन है चंदर्मा पर कोई अंतरिक शियातरी नली की सहाईता से क्या लगाई गई है एक फ्ट्रो लगाई गई है तो यह क्या यह कि सहाईता से क्या यह जो की सहाईता से निम्बु का शर्वत पी सकता है यह नहीं पी सकता है तो इसके option भी आपके सामने यहां पे दिये गए है तो यहां पे राइट अंसर इसका क्या रहेगा चंदर्मा पर घनत्यों के कारण तोरण कम है अब आपको यहां पे कोशन में ही एक चीज़ दी गई है कि कांट कांट का मतलब है सरबत क्यों नहीं पी सकता यह तो आपको पता चल गया कि वो सरबत नहीं पी सकता क्यों नहीं पी सकता क्योंकि चंदर्मा के उपर कोई एटमॉस्फियर ही नहीं है वहां पे तो कोई आपका बायू मंडल ही नहीं है तो इस कारण से वो जो है वो शरबत नहीं पी सकता अब चंदर्मा से एक और सबसे important आपका question यह आता है SSE का आपका यह question रहेगा SSE का आपका यह question है वहाँ पे आपका question यह आया था क्योंकि जब मैंने खुद एक exam दिया था SSE का तो उसमें यह question जो है वो पूछा गया था कि जब आप चंदरमा के उपर कोई एक bomb जो है वो अगर फोड़ते हैं तो धरती में उसकी sound कितने समय के बाद सुनाई देगी तो उसके option भी दिये गए थे जैसे कि 10 second के बाद एक घंटे के बाद या फिर एक minute के बाद या फिर इन में से कोई नहीं या फिर किसी में दिया जाता है सुनाई नहीं देगी या सुनाई देगी तो यहाँ पे जो bomb की sound है वो हमें नहीं सुनाई देगी तो इन में से कोई नहीं इसका right answer था या फिर sound नहीं सुनाई देगी अगर कोई ऐसा option होता तो right answer था क्योंकि चंदर्मा पे उपर कोई भी बायू मंडल नहीं है और कई बार question आपके सपास इसी type के question आते हैं लेकिन आप फिर भी उनको गलत जो हैं वो करके आते हैं यहाँ पे आपका जो mind है वो कई बार puzzle हो जाता है मेरे से भी खुद जब मैं अपने exam यहाँ पे देता हूँ तो कोई न कोई एक general science का question ऐसा पूछ लिया जाता है कि वो आपको बाद में घर आके पता चलता है कि ओहो ये question तो आपका बड़ा जादा easy था जैसे मैंने आपको bomb बाला question यहाँ पे बताया अब आपको bomb का question ऐसा नहीं है कि direct पूछा जाएगा यहाँ पे आपको एक question जैसे कि पहला question आपको पूछ लिया जाएगा कि चंदर्मा से जो चंदर्मा का परकास है वो पृत्वी तक कितने समय में पहुंचता है तो अब mind जो है आपका वो उस time को सर्च कर रहा है कि 20 second में पहुंचता है जैसे सूरे से आपको पता कि सूरे का परकास जो है वो आपका आठ मिनट 16 second में धर्टी में पहुंचता है मालो यह आपका पहला question आ गया तो अब आपको दिमाग जो है उसको यह पता कि वो जो रोशनी है वो इतने समय में पहुंचती है लेकिन जब question अगला ही आपका bomb बाला question आपको डाल देंगे तो आपका mind उसी में ही वो searching रहेगा कि वो सुनाई देगी लेकिन कुछ time लगेगा आठ मिनट का time लगेगा जैसे तो फिर उस case में आपका जो mind है वो उस case में उसी इसको study नहीं कर पाता है और जब आपका exam खतम हो जाता जब आप घर आ जाते हैं उस paper को check करते हैं जो आपके offline होते हैं तो फिर आपको बाद में पता चलता है कि ओहो ये question तो आपका easy था बट फिर भी मैंने इसको गलत कर दिया अगला last question है आज की इस class का बरसात के दिन दिनों में जल पर छोटी तेली परतों में चमकीले रंग दिखाई देते हैं ये किसके कारण होता है काफी important question है और मैंने पहली ही आपको बता दिया है advanced level की journal science आपकी यहाँ पे चलाई गई है ये आपके air force के exam को भी cover करती है तो यहाँ पे बरसात के दिनों में आपने देखा होगा कि कोई एक road है और यहाँ से जब कोई गाड़ी जाती है तो उसका अगर कोई petrol अगर यहाँ पे गिर जाता है तो यहाँ पे एक चमकीले रंग की इंदर धनुष के color की एक film जैसी जो है वो बन जाती है तो वो किसके कारण होती है तो वो होती है आपकी interference वैसे इसका right answer है बट यहाँ पे option में नहीं दिया गया है तो reflection परीकशेपन वैसे हम उसको बोलते हैं interference को जो है वो परीकशेपन हम बोलते हैं तो यहाँ पे reflection नहीं आएगा interference आएगा परिक्षेपन जो है वो इसका बिलकुल सही आंसर यहाँ पर रहेगा CD में भी आपने देखा होगा जो हमारे पास DVD की CD होती है तो जब आप उसको हलका सा tilt करते हैं घुमाते हैं तो आपको जो है वो 7 color यहाँ पर दिखाई दे जाते हैं तो वो भी किसके कारण होता है interference के कारण वो होता है उसके आदर मेले में आपने देखा होगा मेले में एक साबुन का गोल मिलता है और उसके अंदर जो है वो एक छोटी सी इस टाइप की कोई एक डंडी जैसी बनाई होती है जैसे इस गोल को इसमें फूक मारते हैं हवा जब इसमें देते हैं तो इसके छोटे छोटे गुबारे जो है वो निकलते हैं बबल जो है वो निकलते हैं और उपर आस्मान में चलते हैं तो यह हमें कैसे दिखाई देते हैं चमकीले रंके जो हैं वो दिखाई देते हैं तो ये भी किसके कारण होता है ये भी interference के कारण ही यहां पे होता है तो I hope आप सबको ये class काफी अच्छी लगी होगी वीडियो को like करें share करें मिलेंगे जल्दी ही एक नई class के साथ तब तक जै हिंद जै भारत